Hello friends, welcome to a learning platform PUJA CLASSES। तो चलिए आज के हम कुछ इंपॉर्टेंट जीके जीएस के क्वेश्चन को पढ़ेंगे जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है एलडीसी एमटीएस के। पहला क्वेश्चन है हमारा, ग्रीनपीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है नई दिल्ली, एम्स्टर्डम, वियना या पेरिस। सही आंसर है option B Amsterdam. Greenpeace International का मुख्यालय एम्स्टर्डम में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान कहाँ है? ऑप्शन है पंतनगर, इज्जतनगर, लखनऊ या देहरादून। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी इज्जतनगर। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान इज्जतनगर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना अधिनियम कब पारित किया गया था? ऑप्शन हैं आपके 1927 ईस्वी, 1928 ईस्वी, 1929 ईस्वी या 1930 ईस्वी। सही है आंसर है इसका ऑप्शन ए 1927 ईस्वी में। भारतीय नौसेना अधिनियम 1927 ईस्वी में पारित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 4 है, औद्योगिक क्षेत्र पर कौन सी पंचवर्षीय योजना मुख्य रूप से केंद्रित थी? ऑप्शन है पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी। तो सही आंसर है ऑप्शन बी दूसरी। पहली कृषि उद्योग पर आधारित थी पंचवर्षीय योजना और दूसरी क्या थी? औद्योगिक क्षेत्र पर दूसरी थी। तो औद्योगिक क्षेत्र पर दूसरी पंचवर्षीय योजना मुख्य रूप से केंद्रित थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, भारत का कौन सा राज्य पटोला प्रिंट दुपट्टों के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है सिक्किम, छत्तीसगढ़, गुजरात या मेघालय। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी गुजरात। भारत का गुजरात राज्य जो है वह पटोला प्रिंट दुपट्टों के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, क्षय रोग किस अंग से जुड़ी एक बीमारी है? फेफड़ा, लीवर, हृदय या छोटी आंत। सही आंसर है ऑप्शन ए फेफड़ा से। क्षय रोग फेफड़ा अंग से जुड़ी एक गंभीर बीमारी है। ऑप्शन ए सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 6 का। और क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं, सोशल हार्मनी नामक पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन है लाल कृष्ण आडवाणी, श्याम प्रसाद मुखर्जी, नरेंद्र मोदी या अटल बिहारी वाजपेयी। तो ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है नरेंद्र मोदी। सोशल हार्मनी नामक पुस्तक नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, पिवोटिंग किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है हॉकी, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी बास्केटबॉल। पिवोटिंग शब्द जो है वो बास्केटबॉल से संबंधित है। ऑप्शन सी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, पुस्तक Modi's Midas touch in foreign currency के लेखक कौन है? ऑप्शन है अरुण शौरी, सुरेंद्र कुमार, प्रणब मुखर्जी या अरुंधति रॉय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी सुरेंद्र कुमार। पुस्तक Modi's Midas touch in foreign currency के लेखक सुरेंद्र कुमार जी हैं।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? ऑप्शन है हुमायूं, तानसेन, टोडरमल या राजा प्रताप सिंह। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी टोडरमल। अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री टोडरमल है। अगला क्वेश्चन, अंडे का बाहरी खोल किसका बना होता है? ऑप्शन है phosphoric acid, sodium hydroxide, calcium carbonate या सोडियम क्लोराइड। सही आंसर है ऑप्शन सी कैल्शियम कार्बोनेट। अंडे का बाहरी खोल कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? ऑप्शन है सत्यमेव जयते, इनकलाब जिंदाबाद, जय हिंद या करो या मरो। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन है सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते जो है भारत का राष्ट्रीय वाक्य है। ऑप्शन ए सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन है मुंबई, श्रीहरिकोटा, बेंगलोर या त्रिवेंद्रम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी त्रिवेंद्रम में। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र त्रिवेंद्रम में है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? ऑप्शन हैं मार्गरेट थैचर जो इंग्लैंड से थी, एस भंडारनायके जो श्रीलंका से थी, इंदिरा गांधी जो भारत से थी और गोल्डा मेयर जो इजराइल से थी। तो सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी एस भंडारनायके श्रीलंका की थी। विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री एस भंडारनायके थी जो श्रीलंका की थी, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पवन हंस क्या है? ऑप्शन है एक लोक उपक्रम, साइबेरियन बत्तख, प्रसिद्ध पक्षी विहार या एक नौका। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन है एक लोक उपक्रम। पवन हंस जो है एक लोक उपक्रम था, ऑप्शन ए सही आंसर है।